कर दो कर दो कि इस वीडियो के मैंने आप लोगों को टीटोन बॉडिज के मारे पता है उसको चुके मैं तो लंबा वीडियो और धंग से देखते इनोंस की उसी में है सिंटेसिस उपलाइजेशन ऑफिटोन बॉडिज अगर समझ में आए बहुत अच्छी बात है नहीं समझ में है तो रिपीट करके देखिए लाइक किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब की नमस्कार आज मेरा टॉपिक है कि टून बॉडिज सिंथेसिस किटोन बॉडिस सिंथेसिजन पहले हम यह जानेंगे कि यह किटोन बॉडिज होता क्या है और किटोन क्या है किटोन आप सब को जानते हैं यह कीटो ग्रूप है तो डेफिनेटली ऐसा कोई कंपाउंड होगा जिसमें यह कीटो ग्रूप होगा उसी को कीटोन बॉडीज बोलते हैं अभी फिलाल मैं बता दूँ कीटोन बॉडीज हम एसीटो एसीटोट एसीटो एसीटेट कीटोन और बीटा हाइड्रॉक्सी बीटा हाइड्रॉक्सी बीटाइट रेट इस तीनों को कीटोन बॉडीज बोलते हैं यह तीनों क्या है और कहां से आया यह सब जिसका सम थोरी दिर बाद करेंगे मुद्दा यहां यह है कि कीटोन बॉडीज सिंथेसिस होता कहां है और यह कीटोन बॉडीज आया कहां से तो इसके लिए हम थोरा सा प्रिवियस जो है उसमें जाएंगे हम जानते हैं कि हमारे सरीर में कार्बो हाइड्रेट इनर्जी देता है क्याररेश के कार्बो हाइड्रेट ग्लुकोज के द्यूप में में इनर्जी देता है कि फैटियस लिए इनर्जी देता है वह से यह हम आपको बताया थे बीटा औक्सिडेस Anything do ई are the वी ओ QuelुBT वह होता है तो फैटियस बिड़ेता है लेकिन अब हमें ये जानना जरूरी है कि इनर्जी कार्बो हाइडरेट देगा तो इसका इनर्जी कम है, फैटी एसिट का इनर्जी जादे है लेकिन क्या फैटी एसिट के इनर्जी की जरूरत सरीर को रेवलर है? नहीं Carbohydrate के नहीं रहने पर या उसके unavailable होने पर हमें fatty acid के energy की जरूरत है तो ये बताने से पहले इसको डीटेल में जाने से पहले एक चीज़ हम और जान लेंगे कि ये fatty ketone bodies synthesized कहा होता है तो liver के mitochondria में liver के mitochondria में ये acetyl coenzyme से synthesize होता है मतलब acetyl coenzyme जो है liver के mitochondria में ketone bodies को synthesize करता है acetyl coenzyme से synthesize होता है ketone bodies हमारा ये हम जान लिए we will discuss it later थोड़ी दे बाद उसका हम चर्चा करते है अभी हम जाने कि इसकी जरूरत क्यों है ये ketone bodies आता कहां से है और इसकी जरूरत है क्यों कार्भोहेड़िट इनर्जी देही रहा है सरीर को तो फिर fatty acid की जरूरत क्यों पर गई एक चीज आपको में बता दना चाहता हूँ कि हमारे सरीर का एक महत्पूर्ण पार्ट है brain brain is the most important part of our body body का एक बहुत ही important part क्या है brain है और ये metabolically बहुत active होता है active brain हमारे सरीर में metabolically, metabolically बहुत active होता है और ये हमारे सरीर का 60-70% glucose का utilization brain करता है मतलब कि glucose का utilization direct brain करता है brain अपने functioning के लिए और इसको normal functioning के लिए भी glucose की जरूरत है normal functioning के लिए इसको glucose की जरूरत है मतलब glucose is the only source of energy for the brain brain का एक मात्र source of energy glucose है हमारा brain fatty acid को utilize नहीं करता है क्योंकि ये blood brain barrier को cross नहीं कर पता fatty acid तो मैं ये क्यों बता रहा हूँ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर glucose की कमी हो हमारे सरीर में तो हम alternate source of energy fatty acid का ही इस्तमाल सरीर करेगा लेकिन क्या brain fatty acid के source को इस्तमाल कर पाएगा नहीं ये नहीं कर पाएगा तो इसलिए हम यहाँ पर brain के बारे में थोरा सा और ये बता दें आपको कि चुकी हमारा सरीर glucose का निर्मान fatty acid से उचित मात्रा में नहीं कर पाता हमारा सरीर fatty acid से glucose का निर्मान उचित मात्रा में नहीं कर पाता इसलिए ही brain में glucose की उपलब्ता कम होगी तो जब brain में glucose की उपलब्ता कम होगी तो वो क्या करेगा amino acid या ketone bodies को fuel के रुप में इस्तमाल करने के लिए बाद दे होगा मतलब अगर brain में हमारा glucose कम हो गया और कुछ है ही नहीं सरीर में तो वो क्या करेगा fatty acid को तो इस्तमाल कर नहीं पाएगा वो इस्तमाल करेगा amino acid को amino acid को इस्तमाल करेगा या फिर वो ketone bodies को इस्तमाल करेगा तो ये amino acid और ketone bodies जो है वो इस्तमाल होंगे as a fuel brain के लिए important चीज है मतलब यह कि brain जो है वो fatty acid को इस्तमाल डारेक्ट नहीं करता है अब यह case कब होता है क्यों ऐसा जवरत परता है कि fatty acid का utilization हो आप जानते हैं food आप लेते हैं यह मालेजी human body है और human body का different part है thigh है thigh है, muscles है यहाँ पर भी adipose tissues है यहाँ से fatty acid निकलेगा और हमारे body के cells में जाएगा कब? जब अगर हम high fat diet लें high fat diet लेंगे तो क्या होगा? high fat diet लेने पर carbohydrate less हो जाएगा, कम होगा glucose कम हो जाएगा ठीक है? तो adipose tissue से fatty acid breakdown होगा और जाकि हमारे cell के अंदर में mitochondria के अंदर में पहले हम बता चुके हैं उसका beta oxidation होगा और वो fatty acid का beta oxidation जब cell के अंदर में beta oxidation होगा तो वहाँ acetyl coenzyme बनाएगा यह हम बता चुके हैं और acetyl coenzyme citric acid cycle में जाएगा citric acid cycle में जाके ATP देगा, energy देगा हमें तो यह process है fatty acid के, metabolism का fatty acid के से energy प्राप्त करने का यह हम बता चुके हैं अब मैं देख रहे हैं कि fatty acid की जवद कप परेगी जब हम fat लेंगे जादे carbohydrate की मात्रक कम हो जाएगी हमारे सरी में या starvation उपवास, उपवास करेंगे तो carbohydrate हम नहीं ले रहे हैं तो उस समय हमारा fat इस्तमाल होगा, fatty acid इस्तमाल होगा या फिर एक और चीज है, chronic diabetes mellitus type 1 जब बहुत ही chronic diabetes होगा और insulin की मात्रा बिल्कुल ही कम हो जाएगी तो glucose हमारे सिल में energy देने के लिए available नहीं होगा वैसी स्तिती में क्या होगा? fatty acid का ही इस्तमाल होगा उसी तरह adipose tissue से fatty acid निकलेगा body cell में जाएगा body cell के mitochondria में जाएगा आपको हम बता चुके हैं, beta oxidation होगा, acetyl को enzyme देगा acetyl को enzyme CTC में जाके ATP देगा citric acid cycle में तो ये सारा process है अब जब high fat diet या low carbohydrate diet का मानोसरीट ज्यादा इस्तमाल करता है या उपवास के दोरान या फिर diabetes type 1 जब insulin का निमाल बिनकुल बंग हो जाता है तब जाके ketone body का synthesize, ketone body synthesize होता है और उसका utilization होता है ठीक है? ये चीज़ है वैसे तो ketone body का formation हमेशा होता है लेकिन इसका formation उपवास के दोरान जादे बढ़ जाता है लगातार insulin की कम मात्रा fatty acid को insulin की कम मात्रा क्या होगा? fatty acid को adipose tissue से release करने के लिए बाद्दे होगा और अधिक मात्रा में ketone bodies का synthesis होगा अब आपका सवाल ये उठता है कि ये तो हम adipose tissue से body cell में जा रहा है ये fatty acid fatty acid फिर हमारा यहां beta oxidation हो रहा है acetyl co-engyme बन रहा है तो फिर हमको energy ATP इस्तर citric acid cycle में से मिल जा रहा है तो फिर यहां ketone bodies कहां से आ गया है? बिल्कुल सही सवाल है यहां पर अगर acetyl co-engyme से हम जब तक citric acid cycle यहां तुरा सगोड कीजेगा देखिए समझने वाली बात है हमारा ये acetyl co-engyme जो है वो oxaloacetate से यहां acetyl enzyme co-engyme आता है और यह citrate बनाता है और फिर acetyl cycle पूरा होता है ठीक है? तो और वो हमको energy देता है लेकिन यहां देखिए acetyl co-engyme fatty acid से बने ठीक है? और oxaloacetate न हो तो क्या यह cycle पूरा होगा? नहीं होगा तो यह acetyl co-engyme fatty acid से बीटा oxidation के बाद बनता रहेगा लेकिन उसका utilization citric acid cycle में कम हो जाएगा क्यों? क्योंकि oxaloacetate जो है वो हमारे पास इसकी कमी है इसकी कमी क्यों होगी? अभी हम बताते हैं च्यों इसकी कमी होगी? अभी हमारे पास इसकी कमी है तो न यह acetyl co-engyme से combine होगा और न यह crave cycle को पूरा करेगा तो जो extra बचा हुआ acetyl co-engyme जो बन रहा है जिसका production हो रहा है fatty acid से वो क्या बना देगा? वो ketone bodies का निर्मान करेगा कौन-कौन को ketone bodies का निर्मान करेगा? यह acetyl, acetate, ketone, beta, hydroxybitrate इसी तीनों का वो निर्मान करेगा और वो निर्मान करेगा तो वो fuel के रूप में आपको देखे हैं यहाँ ketone bodies को brain इस्तमाल कर लेगा जो हम आपको बताए हैं अब हमको जानना यह है कि यह acetyl co-enzyme क्रेग साइकल में क्यों नहीं जाएगा? क्यों acetyl co-enzyme ketone bodies बनाएगा? यह एक सवाल है तो इसको भी हम तुरंट आपको बता रहे हैं अब हम यह जानना चाहेंगे कि acetyl co-enzyme क्यों नहीं जाएगा? लीवर में लीवर में increased amount of gluconeogenesis होता है जब लीवर में gluconeogenesis हो जाता है तो oxyelo acetate की कमी हो जाती है यह वही oxyelo acetate है जिसके साथ इस्टाइल को इंजाइम मिलके citric acid cycle में जाएगा यह कमी हो जाएगा लिस हो जाएगा तो क्या करेगा? वह acetate co-enzyme citric acid cycle में न जाके ketone bodies बनाएगा अब आप पुछेगा यह gluconeogenesis क्या है? gluconeogenesis जो है वो भी इसको गौर से समझे gluconeogenesis हमारा सरीर जब कार्बो हाइडरेड पुछित मात्रा में नहीं लेता है तो दूसरे source of energy को ढूनता है उस समय वो amino acid से हमारे सरीर में glucose का synthesis करने का कोशिस करेगा तो क्या होगा? वो oxyeloacetate citric acid cycle में नहीं जाके glucose तो है ही नहीं तो citric acid cycle में नहीं जाके वो यहाँ utilize होने लाएगा gluconeogenesis में और oxyeloacetate की कमी हो जाएगी तो क्या चीज पैदा होगा? जब इसकी कमी होगी तो ketone bodies का निरमाल होगा इसको और अच्छी तरह से आपको समझा देते हैं लिवर में increased amount of gluconeogenesis होने से oxyeloacetate की कमी हो जाएगी और TCA cycle वोई citric acid cycle का capacity कम हो जाएगा जिससे acetyl co-engine का level बढ़ जाएगा ठीक है? और वो acetyl co-engine का level बढ़ जाएगा तो ketone bodies का production भी बढ़ेगा एक चीज़ हमें बताते हैं, इसको और थोड़ा डीटेल में बताते हैं मान लिजिए कि uncontrolled किसी को diabetes है uncontrolled diabetes mellitus है किसी को तो उसमें क्या होगा? और इसका critical condition है इसका मतलब है आप जानते हैं कि insulin का सेक्रेशन कम हो जाता है insulin का सेक्रेशन कम हो जाने पर क्या होगा? decrease glucose concentration इंसाइड दसेल मतलब सेल के भीतर glucose की कमी हो जाएगी तो क्या होगा? there is accelerated lipolysis मतलब हमारे सरीर के एडिपोज टिसू से फटाफट fatty acid निकलना सुरू हो जाएगा बढ़ जाएगा दूसरा source of energy हो धूड़ेगा fatty acid एडिपोज टिसू से travel करके सरीर के cell के mitochondria में पहुंचेगा उसके बाद क्या हो जाएगा generates fatty acid lipolysis के generate करेगा fatty acid generate करेगा and utilization utilization of fatty acid releases large amount of acetyl coenzyme हमारा शरीर में acetyl coenzyme का release mitochondria में जाएगा होने लाएगा और deficiency of oxylo acetate और deficiency हो जाएगा तो इससे क्या होगा यह style coenzyme ketone bodies का निर्मान करना शुरू कर देगा वो कैसे करेगा वो भी हम बताएगा दूसरा condition हम देते है starvation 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 क्या है उपवास इसमें क्या होगा glucose की मात्रक कम हो जाएगा decreased glucose and oxylo acetate diverted for the synthesis of glucose and deficiency of oxylo acetate देखें oxylo acetate की deficiency हो रही है अगर starvation होता है glucose कम हो जाएगा oxylo acetate divert कहा हो जाएगा glucose को बनाने में और हमारा deficiency of oxylo acetate हो जाएगा तो जो acetyl coenzyme बन रहा है fatty acid से acetyl coenzyme क्या बनाएगा ketone bodies का निर्मान करना शुरू कर देगा और ketone bodies बनना स्टार्ट हो जाएगा हमारे सरीर में तो यह सब कारण है जो जिसके चलते कि ketone bodies का formation होता है एक चीज़ और यहां बताते हैं कि हमारे सरीर में normal concentration of ketone bodies is less than 1 mg per deciliter नॉर्मल कंसंट्रेशन ओफ ketone bodies less than 1 mg per deciliter यह होना चाहिए इसको यूरीन में ketone bodies का test है इन यूरीन उस test को बोलते हैं रोथर्स test यूरीन में जो ketone bodies का test है उसको रोथर्स test बोलते हैं लेकिन वह beta hydroxy का test नहीं देता है beta hydroxy जो ketone body है beta hydroxy butyrate उसके लिए दूसरा test है modified रोथर्स test और एक और test है garhertz ferric chloride test तो यह चीज हमारे सरीर में इस तरह का test होता है ketone bodies को देखने के लिए जर्रली डियाबेटिक पेसेंट में होता है डियाबेटिक पेसेंट में क्या होता है glucose की जब कमी हो जाती है तो उस समय में ketone bodies का level diabetic patient में मालने जह कोई diabetic patient है ketone bodies का level बढ़ गया तो उसके चलते जब ketone body का level बढ़ेगा तो ketonemia बोलेंगे उसको और urea में ketone बढ़ेगा keto urea बोलेंगे इस दोनों को मिलकर हम एक देंगे जिसको कहता है ketosis ketosis यह ketosis problem है जो जर्रली डियाबेटिक मेलिटस वाले पेसेंट है उनमें पाए जाता है तो यह हमने आपको बताया क्या कि किस तरह से हमारे सरीर में fatty acid से acetyl को हिंजाम बनता है mitochondria में और वो acetyl को हिंजाम divert हो जाता है ketone bodies के formation में which is found to be another alternate source of energy but it's not good for a human body हमारे सरीर लगाता ketone bodies को fuel के रूप में इस्तमाल नहीं कर सकता है यह हमारे सरीर के लिए ठीक नहीं है हम देखेंगे synthesis क्यों होता है यह तो हम बता दिये synthesis कैसे होता है short form इसको जाने लिए बीना ज्यादे फर्मूलर लखे हुए acetyl coenzyme वही acetyl coenzyme जो हमारे fatty acids से mitochondria में निकल ला है के presence में acetyl coenzyme hmg coenzyme lyg lyg के presence में acetoacetate plus acetyl coenzyme और यह acetoacetate इसमें से जब co2 निकल जाएगा तो acetyl हो जाएगा और इसमें जब in presence of NADH और beta hydroxy butyri dehydrate के presence में यह beta hydroxy butyrate बनेगा यह हमारा synthesis हो गया जिसमें हमारा ketone bodies क्या हो गया aceton acetoacetate और beta hydroxy तो हम क्या बोलेंगे primary ketone body acetoacetate है और इसमें hepatic hepatic tissue इसको utilize करता है extra hepatic tissue इसको utilize करता है अब इसमें तीन चीज है aceton aceton acetoacetate इसमें अब आद देखे हैं exiled हो जाएगा हमारा सरी जो लंग है फेफरा उसे बाहर निकल जाएगा इसलिए देखते हुएगा कि अगर ketone bodies का level बढ़ गया है diabetic patient में तो उसके मुह से fruitious smell आता है कभी-कभी उसमें aceton के चलते हो fruitious smell आता है acetoacetate और beta hydroxy state यह metabolize होगा यह दोनों metabolize होगा यह metabolize कैसे होगा इसको जल्दी से हम लोग देख लें beta hydroxy utilate nad plus nad इसका production हो रहा है यह बनाएगा acetoacetate अच्छा उसके बाद in presence of succinyl coin तो देख लीजेगा ठीक से notes कर लीजेगा succinate निकलेगा यहां से और यहां बनेगा इन प्रिजेंस अफ थायो फोरेज थायो फोरेज थायो फोरेज जो है वो बनाएगा aceto acety coin co-engine यह थायो फोरेज लीवर में नहीं होता है यह नोट प्रिजेंट लीवर यह लीवर में नहीं होता है इसलिए हमारा लीवर जो है इसको में डबलाइज नहीं करेगा यह थायो फोरेज लीवर में नहीं प्रिजेंट होता है यहां हो जाएगा co-engine SH जो condensed करके बनाएगा acetyl co-engine A plus acetyl co-engine A तो देखिए किस तरह से beta hydroxy butyrate का metabolization हुआ और वो बना दिया acetyl co-engine A ठीक है तो यह तूटके फिर aceto acetate भी तूटके यहां पर acetyl co-engine A बना दिया तो इसका utilize कैसे किया इसका metabolism कैसे हुआ हमारे सरीर के extra haptic tissue में यह utilize इस तरह से होगा और इस total crumb में 20 ATP आएगे और 1 NADH आएगा 1 NADH is equivalent to 2.5 ATP तो टोटल 22.5 ATP आएगे और 1 ATP यूटिलाइज हो जाएगा इसमें से 1 ATP को minus कर दीजे तो टोटल 21.5 ATP का production हो रहा है इसके metabolism से मतलब इतना energy हमारे सरीर को मिल रहा है जो कि बहुत पर दिखा है इसलिए fat से अच्छा दूसरा यह है यहां अगर हम acetate से इसको छोड़ दे तो acetate हमको 90 ATP देगा यहां से ही बोड़ी का क्या है यह बी है यह यह बी है यह दोनों हमारा keton body है यह जाह से यह-जाह हो ड़ाइज हो रहा है हमारे सरीमर इस alors तो थोला सा यह आपको लेंदे लगेगा मैंने सुरू में आपको explain किया है कि हमेशा ध्यान में रखियेगा अब मैं इसको खत्म करने जा रहा हूँ यह फ़र जल्दी में बताया हूँ इसको अब नोट कर लीजेगा नोट करके समझने पुशिस किजेगा मैं यहाँ यह बताना चाहरा हूँ कि टिटोन बोडी बनता ही इसलिए है कि कार्बोहाइडर्ट ग्लुकोज की कमी हो और ग्लुकोज की कमी होगी होगी फाटी अचिट इëलाइज करएगा अचाहिए नहीं हो पाएगा क्योंकि वहां oxyolo acetate की कमी हो जाती है तो वो style को enzyme ketone bodies का formation करेगा और वो ketone bodies emergency में utilization हो जाता है ठीक है? तो वो ketone bodies का utilization brain की कर लेता है चुकि brain fatty acid से glucose नहीं बनाता है fatty acid को utilize brain नहीं करता है ketone bodies को utilize कर पाएगा या फिर वो amino acid से को utilize करता है तो वैसी स्थिती में यह सारा क्रम है यह हमने आपको बताने का पूरा प्रयास किया है कि ketone bodies क्या है उसका utilization क्या है और यह बहुत important चीज भी है हमको अमीद है कि आप लोग को समझ में आएगा इसको कोशिश किजिए बार-बार repeat करके देखने का और इसको notes बनाईए जो भी हमने बोला है उसको rewind करकर के और उसको लिखिए वही आपका यह notes है So, this topic is for finished ketone body synthesis and utilization Thank you